Dear students, welcome again. Our today's topic is Need and Importance of Teaching Aids. जिने Teaching Aids ने उनना दी सदली की Importance है, means जो टीचर ने, जो टीचिंग लाइन दे विछ ने. First है, to make use of maximum senses. Maximum senses, जो अपने sense organs ने उनना दी maximum जडी use हो करना. क्योंकि जद उसी कोई भी audio visual aids सानों दिखाईयां जा रही हैं, ता सी अपने सारे ही sense organs ने उनना यूज कर दियां. सुन दे वियां सी, देख दे वियां, जेकर कोई चीज सुंगन वाली है, स्मेल करन वाली है, ओभी इसी कर दियां, जेकर इसी कोई गरम ठंडा दिखना है, टेस्ट दिखना है, ता सारा audio visual aids जे भी चौन दै ते उनना लाइसी जडी अपने maximum senses ने उनना नो यूज कर दियां best motivation, audio visual art, the most motivational things, क्योंकि इनल जेड़े बच्चे नो नो motivation मिल दिये, होर सिखन दे ले, then supplement the verbal instruction, उन्जी दा टीचर दे जो verbal instruction दिन दा है, ता है ओधो supplement भी है, supplement होंदा है पूर्ख, ओधे ब्राबर दा, जो भी टीचर को teaching aid दिखा के बच्चे नो पड़ा आ रहे है, ता हो जो verbal instruction ने, ओधे बराबर दी ही ओधे दी knowledge आ परवाइड कर दियाने, to develop concepts, if we want to clear the concepts, then we have to use teaching aids, ता ही जड़े बच्चे ने concept ने हो, उन्णानो clear होंगे, ते develop होंगे, to increase interest, उन्णा बच्चे ना interest क्रिएड करने ले भी जो audio visual aids ने, उन्णानो यूज करना जरूरी है, क्योंकि ज जिकर सी सिंपल, जिमें कि मैं तो अपर आ रही हैं, ते तुसी सिर्फ सुन रहे हों, एज़े दिखो कोई audio visual aid नहीं है, तुसी सिर्फ phone तो अपना देख रहे हों, बच्चे एक्सरा कुछ नहीं मेरी तो अनो सिर्फ notebook show हो रही है, तुसी बच्चे वड़े हों, तुसी समझ सकते हों कि इसी पढ़ना ही पढ़ना है, तुसी पढ़ोंगे भी, बच्चे वड़े इंटरस्त थोड़ी देर तक मैंटेन किता जा सकता है, बच्चे वड़े तक नहीं, इसकार कि जिकर जिए टीचे रहों, मैक्सिमम जिडियां audio visual aid ने, टीचिंग एड यूज करेगा, त लास दिवच इंटरस्त था उसी क्रिएट कर सकते हैं, नेक्स्ट है, फॉर इंप्रूविंग एटिटूड, बच्चे वड़े इटिटूड हो, पाम एटुकेशन दे प्रति कहलो, जा फिर सड़ी जो लाइफ हो दे प्रति कहलो, टीचे दे प्रति कहलो, उनों इटिटूड अफ दा चिल्डरन, तो मेक लर्निंग पर्मानेंट, हुन जदो कोई भी टीचर क्लास टीच कर दे तो ओधा मेन माटी वे हुन दा कि बच्चे उन जादा देर तक याद रही, बट जेकर सी सिर्फ बुक को तो टीच कर आ रहे हैं कि हां जी तुसी ये पढ़न टू परवाइड वराइटी, उनसी बच्चे नो वराइटी परवाइड करनी है, सिर्फ असली ज़ी लेक्चर मेहीर क् ज़ी टीचिय जट लेक्ट देनावा कोainों जडेविड्स याद भेन छास्टियं होंनल ये बच्चे इंट्रस्ट भी लेंगे तू मेक क्लियर इमेज इस अगली इंपोर्टन से है कि इनल असी जिड़े कोई भी टॉपिक करवा रहे हैं ओधिनल जो कोई भी कॉंसेप्ट ने जो सी ओदे विच एक थीम हुंदी है ओधि प्रती जिड़ी इमेज हो बच्चें समने क बेस्ट ओन मैक्सिम्स ओफ टीचिंग उन्हें जो टीचिंग दे सूतर ने मैक्सिम्स ने ओधे उपर भी बेस्ट है इस करके भी है इंपोर्टन जाना है इसी टू डिफिकल्ट नोन टू अन्नोन नेक्स्ट ए हल्पफुल फॉर कॉंसेंट्रेशन बच्चे ने जड़े ओ यह दे लिए लिसेंग केरफुली तो यह दे कन कॉंसेंट्रेट ओन एन्य टॉपिक इफ दीचिंग इड्स नेक्स्ट ए सेविंग डिफ दे शेविंग सेविंग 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 एनर्जी अगली इंपोर्टन से है कि इसेव दा टाइम एणर्जी ओफ टीचिर एंड ए सिखान दे लिए ते बच्चानों बहुत एफर्स नहीं करने पेंदे जदो ओही चीज ओना नों दिखा के पढ़ाया जा रहे हैं मीटिंग इंडिविज्ट डिफरेंसेज वी ओ आल दा सुड़न्स आर नोट एक्वल दे आल हैं इंडिविज्ट डिफरेंसेज तेसी इंड नहीं करने देख ओल लर्न अकॉर्डिंग टू देर कपेस्टी होन जेकर वैसे सी नॉर्मल पड़ा रहे हैं बुक रीड का रहे हैं जब बुक को तो टीचर काम करवा रहे है ता जेड़े बच्चे ता इंटेलिजेंट होनके जल्दी ग्रैब कर लेंगे नालेश नों ते जेड़े बच्चे लोवर लेबल दे होनके स्लोव लर्नर्स होनके तो पिछे रहे जनके बड़ जड़ों टीचर जड़ा टीचिंग एड़ी यूज कर है ता सारे ही बच्चे जड़ी नॉलेज अनू अच्छे तरीके नाल ग्रैव करनेंगे नेक्स्ट है हेल्दी बीच पुड़ा आउन लग गयां दूरिंग टीचिंग लर्निंग परसेस ही इस यूजिंग ओडिविजल एड्स देन ही कन मेक दा प्रॉपर इंट्रेक्शन विद दा स्टूरेंट्स क्योंके इंट्रेक्शन बहुत जरूरी हुन दिया है जिकर टीचर ते स्टूरेंट्स इस वेरी इंपर्टेंट्स. इफ टीचर इचि वाला इन्वाले इंवेर्नमेंट वती पैदा होएगा थी बच्चे लर्न करनेगा है सिस करके टीचिंग एड यूज करनद पियृदा की होएगा क्लास दिचे डिसिप्लीन मेंटें होएगा. लेवाल भी आएगी नमापन भी आएगा क्योंकि टिचर तंवल नहीं भार कुछ पर सेमय कर्रेशने ही बार ऐसे प्रिंसिपल्स थे यावே प्रिंसिपल्स ने उना नू पूरा कर दिया होंगे डेवलप्मेंट आफ हायर मेंटल एबिल्टीज जदुन जड़े टीचेर है क्लास देचे टीचिंग एड यूज करके पड़ाएगा ताउदी इंपॉर्टेंस से होगी कि बच्चेया जड़ा हाई मेंटल एबिल्टीज मेंटल जड़ा सिखनगे जड़ा कैरी करनगे तो डेल विद पापूलेशन एक्स्प्लोजन तो अनू सारे ने पदा कि जड़ी पापूलेशन अदुछ लगा तार वादा हो रहे है ते इन्नी जड़ा बड़ी पापूलेशन नो असी जड़े सिंपल मैथड से नाल डील कर नेक्स्ट है तो डील विद नॉलेश एक्स्प्लोजन उन्जे करसी आज दे टाइम दिगाल करीए ता जड़ी नॉलेश है ओदे विच भी डे बाई बहुत ही ज़्यादा बादा हो रहे है इंक्रीज हो रही है तो उस नॉलेश नू परवाइड करन दिली सप्रेड करन दि वी जड़े ओडिविजल एड्स ने ओहो अपना इंपोर्टेंट रोल प्ले कर देने स्पोज कर सी टीवी दिगल कर दें ता हर कार देविच टीवी है हर एरिये देविच टीवी है पूरे इंडिया देविच टीवी है असे उन्हें कोई नॉलेश प्रवाइड करना चौन या जहां सी जेकर पॉपूलेशन ज्यादा सिननों प्रावना चौन तक ही है किसी एस जरीए जिदा रेडियो और टेलीवीजन हो गया इन्हें दोरा सी सारी पॉपूलेशन नॉलेज प्रवाइड कर सकते हैं ते जड़ी नॉलेज देवरी है नॉलेज देविच लगातार कि लेके आया कोई भी किसे भी टॉपिक दिना अर्लेटेड स्पोर्ज करो नाउंद उपर सी ता जड़े देखो बच्चे ने कारजा के खुद भी एफर्स कर सकते हो उन्हानों सिखन देली उत्षाहिद कर दें कम करन देली उत्षाहिद करने जड़ियां टीचिंग एड्स न करोने जड़ो नाल नाल कोई भी टीचिंग एड्यूज कर रहें पामे रेडियो टेलिविजन है कोई चार्ट ग्लोब मैप्स कोई भी चीज तो सी कहलो था ओदे नाल बच्चे ने साइंटिफिक एटिटिटूड पैदा होएगा क्योंकि ऐसी बच्चे नो चीज असल खावी रहें यह क्रसी नॉर्मल गल्ला कर रहें ताहां बच्चे नो उन्हा समझ नहीं पएगा नेक्स्ट है एलपफुल फ़र टीचर दे लेए भी एलपफुल ने एहे कि में हलपफुल ने क्योंकि जदों टीचर है उन्हें पड़ाना है कोई भी कॉनसेप्ट क्लियर कर नहीं ओस्ट अपिक दे क्योंकि रिच्चेश को अवेलेवल हुन दैं ही और शी कें यूस ताम टीचेर नूं सेप्ट क्लियर क्राना शुखा हो जाने यह जेकरिक लिए भुक दी हलप लाएकर पड़ाना है ता टीचर दे लिए कोई ऐ चिज़े बैनेफिशल नहीं होनी य टीचर ने कुछ मैट्स दा काम करोना है मैट्स था अनुपत है बिल्कुल पॉसिबल नहीं विदाउट ब्लैक बॉर्ड इस करके जड़े टीचर है जदों हो ब्लैक बॉर्ड नो यूज करके सारे सम्द करवाएगा ता बच्चे भी कर लेंगे जैके टीचर ही कला बोल के सम् अगर टीचर ने क्लास देच कोई अक्टिविटी भी रखनी है मैस करवा रहे स्टेटमेंट लिखिया है ब्लैक बॉर्ड देउपर किसे बच्चे न किहा जा सगता है कि तुसी इस स्टेटमेंट नो होन सौलव करो समझा हो इनू किया द्विचे ताहे टीचेस देले भी है इनल टीचर नो बच्चे ने जड़ी अचीवमेंट्स ने उना वारे भी नाल दी नाल पता लगदा रहने है अचीवमेंट ऑफ अब्जेक्टिव्स ने उनानों पूरा करन देले भी जड़ी ऑडिवीजल एड्स ने हो हेल्पफुल ने किस त्रीके नाल हून एम्स की ने अब्जेक्टिव्स की ने कि सारे बच्चे नों सी पुड़ाण है उननारी मेंटर डवल्पमेंट करनी है ता मेंटर डवल्पमेंट कित्दा हो है कि जिकर सी उननानों जड़ी नौलेच आओ ओडिय विजल एड्स दे थू धे रही हैं वदिया त्रीके नाल आसी उननानों इंप्रूबमेंट हों दिया है उननारी विच नेड़ता वद्दी है क्योंकि जड़ा टीचेर जदों बच्चे नों सही तरीकनल कंसेप्ट क्लियर करा रहे हैं किसे भी त्रांदी एड नों यूज करके देखो सुडेंट सही तरीकनल समझेंगे ते सुडेंट ने माइंड करनेंगे रिगार्डिंग एने टीचिंग एड तां टीचेर नों भी पता लगे कि हां मेरी बच्चे अंडेस्टेंड कर रहे हैं दे वांट टू नों मोर वो होर सिखना चौन देने फॉर्दर वीजन ओफ सब्जेक्ट मैटर होनसी कोई भी जड़ा सब्जेक्ट मैटर है सब्जेक्ट मैटर हो जेगी ते बच्चेंग नाल समझ आ लेगा नेक्स्ट है एडुकेशन इन रिमोर एरियाज लिखना सी बच्चे मैं रिमोर एरियाज मीन्ज जिते के जड़ी एडुकेशन है उथे पहुंचना सौखा नहीं अख्खा काम है जिमें के आसी बहुत दूर द्राडे केत्रा दिगाल करिये ता उथे जड़ी है टीचिंग एर्ज ने ओना दे द्वारा ज कोई फिल्म आव गारा है गियां ओनर द्वारा सी उन सारे तक जड़ी कोई भी एडुकेशन है कोई भी किसे विद्रा दे नौलज आसी पहुंचा सकते हैं एडुकेशन है रिमोर एरियाज लिए हो हनने जड़ी के दूर द्राडे दे एरियाज हुंदे क्योंकि झाल झाल